नमस्ते दोस्तों, मैं Rashmi Joshi रसोई रश्मि की चैनल में आपका स्वागत है और आज हम बनाएंगे बेर की सब्जी। तो चलिए बनाते हैं बेर की सब्जी। ये रही सामग्री। ये 300 ग्राम बेर हैं। मैंने यहाँ पर एक कच्चे बेर लिए हैं। सब्जी मंडी में बड़ी ही आसानी से मिल जाते हैं, अभी इस समय पे मार्केट में आ रहे हैं। देखिए इस साइज के लिए कच्चे बेर हैं ये। एक टमाटर है ये, जिसको मैंने ऐसे काट लिया है। दो प्याज हैं मीडियम साइज के, इनको भी मैंने ऐसे काट लिया है। थोड़ा सा हरा धनिया पत्ती है कटा हुआ। अदरक लहसुन का पेस्ट है ये, बड़ी चम्मच से एक चम्मच, छोटी चम्मच से एक चम्मच गरम मसाला है पिसा हुआ, नमक स्वाद के अनुसार लगेगा। और ये तेल है, 200 ML तेल है ये, और ये मसाले हैं। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ये बेर लेंगे और इनको छील लेंगे। सब्जी बनाने के लिए हमें कच्चे और बड़े बेर लेना है। देखिए इनको ऐसे हम छील लेंगे, आराम से ऐसे छील लेंगे सारे बेर हम ऐसे ही। देखिए बेर मैंने छील लिए हैं। अब इनको हम काटेंगे, जैसे हम आलू काटते हैं ऐसे काट देंगे, छोटे-छोटे दो दो तीन तीन पीस में ऐसे काट लेंगे। सारे बेर हम ऐसे ही छोटे-छोटे पीस में काट लेंगे। देखिए ऐसे सारे बेर हम काट लेंगे और गुठली अलग कर देंगे। ऐसे काट के, गुठली की ज़रूरत नहीं पड़ती है इसमें। देखिए बेर मैंने सारे ऐसे काट लिए हैं। अब हम सब्जी बनाना शुरू करते हैं बेर की। सबसे पहले हम गैस ऑन करेंगे और कढ़ाई को गर्म होने देंगे। गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे और कढ़ाई में हम तेल डालेंगे। बड़ी चम्मच से दो चम्मच बराबर हम तेल डाल देंगे और तेल को गर्म होने देंगे। तेल गर्म हो गया है। अब इसमें हम एक चम्मच छोटी चम्मच से जीरा डाल देंगे और आधी चम्मच छोटी चम्मच से राई, और इसमें हम ये लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे और इसको थोड़ा सा भूनेंगे हम। गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे। अब इसमें हम ये कटा हुआ प्याज डाल देंगे और इसको हल्का सा फ्राई करेंगे हम। प्याज को ज़्यादा नहीं सेकना है हमें, प्याज को हल्का सा सेकेंगे।
ये देखिए प्याज सेक लिया है हल्का सा मैंने, ज़्यादा नहीं सेकना है प्याज को। अब इसमें हम ये टमाटर डाल देंगे कटे हुए और टमाटर को थोड़ा सा पकाएंगे हम। इसमें नमक डाल देंगे हम स्वाद के अनुसार, एक चम्मच छोटी चम्मच से, और इसको मिक्स करेंगे ठीक से नमक को हम। अब इसमें हम एक चम्मच छोटी चम्मच से पिसी हुई हल्दी डाल देंगे, एक चम्मच छोटी चम्मच से पिसे हुए धने डाल देंगे और आधी चम्मच पिसी हुई छोटी चम्मच से मिर्ची डाल देंगे। इसको ठीक से हम मिक्स करेंगे ऐसे। अब इसमें हम ये पिसा हुआ गरम मसाला डाल देंगे। इसमें अब हम ये कटे हुए बेर डाल देंगे और इसको ठीक से मिक्स करेंगे हम, ऐसे मिक्स कर लेंगे ठीक से। और आप लोग भी बनाकर देखिएगा, मुझे कमेंट करके बताइएगा कि कैसी बनी है। एकदम नई रेसिपी है बेर की सब्जी। अब इसको हम ढककर पकाएंगे। गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे। एक बार चेक कर लेते हैं पकी कि नहीं पकी सब्जी। थोड़ा सा टाइम और लगेगा अभी, तीन चार मिनट पकने में। फिर से ऐसे ही ढक के हम तीन चार मिनट और पकाएंगे अभी इसको। गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे। देख लेते हैं एक बार और सब्जी पकी कि नहीं पकी। तीन चार मिनट हो गए हैं, सब्जी पक गई है। अब गैस हम बंद कर देंगे और बेर की सब्जी को सर्व करने के लिए एक बर्तन में निकाल लेंगे। ये देखिए बेर की सब्जी मैंने सर्व करने के लिए निकाल ली है। अब जो कटा हुआ धनिया पत्ती था उसको इसमें हम डाल देंगे, गार्निशिंग कर देंगे ऐसे, और एक ये ऐसे रख देंगे पत्ती। देखिए बेर की सब्जी बनके तैयार है। ऐसे ही स्वादिष्ट व्यंजनों की रेसिपी देखने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.